अस्सलाम अलेकुम, मैं हूँ मौम्मद तल्हा और आप लोग देख रहे हैं तलास वेसा केड़नी आज हम लोग कवर करने वाले हैं फर्स्टे के लेक्चर और फर्स्टे के लेक्चर में हमारा चप्टे नंबर 10 यानि के जिमेट्रिकल आप्टेक्स कंटीनु है और आज जो है जिमेट्रिकल आप्टेक्स का हम लोग दूसर लेक्टे कवर करने वाले हैं और इस में हम लोगत फुरे साथ बेसिक टोपिक है और पूरे ही चप्टर में तक्रीबन इस्तामाल होगा उसको हम लोग cover करेंगे और वो जो topic है वो है thin lens formula या thin lens equation तो यह जो equation है 1 upon f is equal to 1 upon p plus 1 upon q यह आप लोगोंने metric में भी study करी थी बट उसमें आप लोगोंने drive की थी only for concave mirror लेकिन in first year हम लोग इसको drive करेंगे for convex lens आसान है सारे steps समझ में आज आने चाहिए ठीक है paper के लिहाज से theoretically इतने important नहीं है but numericals इसके आने के बहुत जादा chances होते हैं और बलके आते ही है और यह है कि पूरे जितने भी topics हैं चेप्टर के अंदर कहीं न कहीं हमें thin lens formulas में इस्तमाल करना ही पड़ता है so thin lens equation को drive करने के लिए हमें पहले consideration को देखना पड़ेगा consider करते हैं एक object जिसका real और inverted image form हो रहा है with the help of thin convex lens as shown in figure और मैं आपको बता हूँ अगर आप यह figure समझ जाएंगे तो thin lens equation की derivation मुश्किल नहीं है mean जो है न यह ray diagram है अगर ray diagram के लिए रो गई तो आप देखेंगे जो derivation है वो भी आसान है तो सबसे पहले जो हमने consider करना है उसको देख लेते हैं एक lens हमने consider कर लिया ठीक है और x है इसका optical center यह जो है इसका optical center यह एक्स और इस line कता आपको पता ही है यह line के लाती है principal axis ठीक है अच्छा अब जो lens हमने consider कर रहा है उसके focal point जो है वो यह वाला आ गया इस तरफ left hand side और right hand side वाला यह आ गया principal focus यह focal point यहाँ पर आ गया ठीक है जिसको हम f से show कर सकते है इदर वाला भी f हो गया इदर वाला भी f हो गया और कहां से optical center से लेके focus तक का distance focal length क्याल आता है इस तरफ का भी इस तरफ का भी याद रखिए कि जो principal focus है यह आता है capital F और जो length है वो होती है small f जिसे हम कहते है focal length अब एक object consider कर लेंगे left hand side पर और यह जो object है इसकी जो height है इसकी जो length है वो हो जाएगी a b के बराबर और यह कितना दूर रखावा है length से तो यह length से p फासले के उपर रखाए याद रखिए x से लेके b तक का जो फासला है वो बराबर है p के और जो object की length है a से लेके b तक समयलो यह वाला point a है और यह वाला point बराबर है b के तो a b जो है वो है object और वो lens से रखावा है p फासले पर ठीक है फिर वह होगा कि rays इस object से किसी भी source से टकरा के जब इस object से reflect होंगी और lens तक पहुचेंगी तो उनमें से बहुत सा ही rays बनाने की जूरत नहीं है दो rays बनाना का सबसे पहले पहली रे जो जाएगी वो optical center से पास होगी और already हमें पता है properties of rays के अंदर पढ़ा था कि वह जो भी रे optical center से पास होती वो अपने रास्ती को change नहीं करती तो वो सीधी सीधी चली जाएगी यहां से ठीक है अच्छा दूसरी रे गुजार देते हैं जो second property थी यान फिर property के मताबिक जो भी रे focus से गुजरती हुई जाती है और lens से पास आउट होती है तो फिर वो हो जाती है principal axis के parallel ठीक है वो हो गए principal axis के parallel और जहां पे दोनों rays मिलती है वहाँ पे बन जाता है एक image तो finally जहां यह मिल रही है वहाँ पे एक inverted image बनेगा और object के लिए आस तो यह हो जाएगा IQ के बराबर IQ यानि कि I हो गया यह वाला distance यह वाला point और यह वाला point हो गया बराबर Q के और कितनी धूर बन रहा है तो वो lens से कुछ फासले यह बन रहा है और वो फासला हम बराबर कह देंगे Q के ठीक है वो फासला बराबर हो जाएगा Q Q जो है वो हो गया image distance P जो है वो हो गया object distance F आपको पता है focal length है और बाकी पूरी diagram यहाँ पे बनी है जो मैं आपको वक्तन फवक्तन समझाता रहूँगा क्योंकि geometrical optics chapter है तो geometry को इस्तमाल करते हुए derivations करनी है हम लोगोंने सारी So, जैसा कि figure के अंदर नजार आ रहा है हमें दो right angle triangle नजार आ रहे है एक triangle ABX है और एक triangle IQX है ठीक है और यह दोनों से मिला रहे है क्योंकि दोनों ही right angle triangle है अब सबसे पहले मैं आपको ने इसके अंदर triangles दिखा दूँ ABX, ABX यह वाला triangle है A से लेके B और फिर वो जा रहा है towards X ठीक है और फिर X से वो गया A की तरफ यानिक एक right angle triangle यह जो बनावा है ठीक है और दूसर right angle triangle IQX है IQX का मतलब हो गया आई से लेके Q और फिर यहां से X तक का यानिकि यह वाला पूरा का पूरा जो triangle है एक से लेके Q और फिर यहां पर X से लेकर आई तक का, अच्छा ये जो दोनो triangle नजर आ रहे हैं, दोनों के दोनो triangles हैं, right angle triangle और इनी दोनो triangles को अब मैं compare करने वाला हूँ, क्योंकि right angle triangles हैं तो इसका मतलब हम उनको compare कर सकते हैं compare इस तरीके से करते हैं, कि उनकी जो एक जैसी है, respective sides है उनके ratios भी equal आते हैं अगर दो triangle, right angle triangle ये theorem study करा हुगा आप लोगोंने metric में, कि अगर दो triangles, similar triangles हैं, तो उनकी जो respective sides हैं, उनके ratios equal होते हैं, यानि के बराबर होते हैं respective sides हैं, क्या मतलब है AB का ratio, इसके जैसी side कौन सी है, इस वाले triangle की IQ side है, तो AB को हम compare by IQ, इन दोनों का ratio मालूम कर रहा हूँ तो याद रखिए, बाकी दो sides के, respective sides के ratio के बराबर आएगे, और बाकी दोनों कौन सी sides suppose कर रहा हूँ, B से लेके X B से लेके, ये B से लेके X वाली, और इस वाले triangle की जो side ले रहा हूँ, वो Q से लेके X वाली, ठीके न, तो एक जैसी sides को जायर सी बात है, A, B comparable है IQ से, और B, X comparable है Q, X से तो इनके ratios equal आने चाहिए according to geometrical theorem, अगर दो triangle similar triangle है, तो अच्छा, आप देखलो क्या चीज़ किसके बराबर है A, B जो है, A से लेके B यह हमारे object की height है, इस वाँ पर लिख देंगे HO, height of object IQ जो है, I से लेके Q यह image की height है, इस वैसे लिख देंगे HI अच्छा, B से लेके X B से लेके, यानि के यहां से लेकर यहां तक का जो distance है, वो तो अल्यटी है बता चुका हूँ, बराबर है P के, यानि के object distance के और Q से लेके X Q से लेके X, यह जो distance है, यह बराबर है Q के, यानि के image distance So हम पूरा equation number 1 का नाम दे सकते हैं, इसको H over HI बराबर होगा P over Q के अब अब अगेन दो और triangles देखिए एक triangle है A, B, F और दूसर triangle है X, D, F दोनों right angle triangle हैं और यह भी से मिले रहे हैं, तो comparable हैं अच्छा, दोनों triangle दिखा रहेते हैं, सबसे बहले triangle आ जाएगा A, B, F A, B, F यह वाला triangle होगा ठीक है, एक right angle triangle है और दूसरा है X, D, F X से लेके D और फिर D से लेके दुबारा से कहां तक आ गया? F तक side है, A, B, वो comparable है दूसरे वाले triangle की X, D, valley side के तो A, B, divided by X, D, बराबर होना चाहिए इन दोनों का ratio बराबर होना चाहिए, बाकी दो sides के ratios के दर्म्यान तो इस triangle की side ले रहे हैं B से लेके F, तो इस वाले triangle की side ले रहे हैं, X से लेकर F तो A, B और X, D का ratio distance यह होगा, उतना ही distance I से लेके Q तक अभी होगा तो इसका मतलब जहां पर हम X, D लिख रहे थे वहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं वहाँ पर हम लिख सकते हैं IQ तो हम यह जो इस equation के अंदर A, B, divided by X, D लिखावा है तो इस X, D के जगापे हम IQ भी पुट कर सकते हैं, तो IQ पुट करेंगे तो यह हो जाएगा, AB over IQ is equal to BF over XF अब क्या चीज किस के बराबर है तो उसके लिए जो है ना हम आपको समझाते हैं AB और IQ तो आपको पता है, वो HO और HI के बराबर है अब देख लो, B से लेके F और X से लेके F किस के बराबर है तो देखो, B से लेके F यानि के यहां से लेके यहां तक का distance यह जो B से लेके F तक का distance है यह किस के बराबर है, तो देखो total distance यहां से लेकर यहां तक का P है उसमें से अगर मैं F तक का फासला निकाल दूँ तो मुझे ये वाला फासला मिल जाएगा यानि के B से लेके F तक का तो in simple words B से लेके F तक का फासला बराबर होगा P माइनस F के तेखिए अगर P में से F माइनस कर दूँगा तो मुझे बाकी का फासला मिल जाएगा यानि के B से लेके F तक का और बाकी x से लेकर f तक का फासला तो आपको पता ही है, x से लेकर f तक का फासला बराबर होता है focal length के, तो याद रखे, b से लेकर f, p-f के बराबर है, और x से लेकर f तो बराबर है ही focal length के, इसी वजह से हम क्या करेंगे, b से लेकर f के जगा पे आजएगा p-f, और x से लेकर f तक का जो फासला है वो बराबर होगा हमारी focal length के और बाकी A भी हमारी height of object था और IQ जो है वो height of image यह हो जाएगी हमारी equation number 2 अब हमारे सामने न दो equations है equation number 1 और equation number 2 दोनों को देखो तो दोनों को compare कर सकते है because दोनों की left hand side equal है जब left equal है तो right hand side भी equal होगी यानिके P over Q बराबर आ सकता है P minus F over F के इन दोनों compare करके दोनों की right hand side को भी बराबर लिग दिया P upon Q बराबर होगा P minus F over F अब simplify करना है और उस form में लेकर आना है जो form है thin lens formula की तो उसके लिए क्या करेंगे इस equation को divide पहले तो cross multiply कराएंगे तो क्या होगा cross multiply कराने के लिए देखलो Q इदर जाके multiply होगा P और F के साथ और F सीधा सीधा P से आके multiply हो जाएगा तो F P से multiply होगा तो P F आ जाएगा और Q multiply में चला गया P minus F के और फिर bracket solve करेंगे तो P multiply by Q यानिके Q P और फिर Q multiply by F यानिके Q F आ जाएगा finally यह जो equation लिखी भी नजर आ रही है इसको हम divide कराएंगे P Q F से on both sides तो इसके अपॉन में भी आ जाएगा P Q F इसके अपॉन में भी आ जाएगा P Q F और इसके अपॉन में भी आ जाएगा P Q F अब यहां से देखो P से P और F से F cancel हो गया यहां पर Q P और P Q cancel हो गया यहां पर Q F और Q F cancel हो गया तो क्या बचा यहां पर बचा 1 upon Q यहां पर 1 upon F और यहां पर 1 upon P ठीक है और फिर इसको rearrange करेंगे तो minus का P Q के साथ जाकर हो जाएगा plus तो हो जाएगा 1 over F is equal to 1 upon P plus 1 upon Q और यही जो equation लिखी भी नजर आ रही है यह equation कहलाती है thin lens equation और इस thin lens equation की खास बात यह है कि इसमें यह जो F P और Q है याद रखिए F के बारे में तो last lecture में ने बताया भी था कि F positive होता है for convex lens और negative होता है for concave lens P for real objects positive होगा for virtual objects negative होगा Q यानिके image distance for real image Q positive होगा और for virtual image Q होगा हमेशा negative क्योंकि virtual image हमेशा उसी side पर बनता है जिस side मतब raise को पीछे बनाने पर बनता है जो कि मैंने last lecture में समझाया था इस वज़ासे याद रखिएगा focal lens positive होगी convex के लिए concave के लिए negative object distance positive होगा और image distance भी positive होगा for real and for virtual P और Q दोनों होगे minus के that's it I hope आपको समझ में आ गई हो कि derivation असान सी है लेकिन यही कि फिर भी इसकी practice करके रखनी है बहुती अच्छी किसमत भी पेपर में आ भी सकती है वरना इतनी असान चीज पेपर में आती नहीं है लेकिन practices वैसे करनी है ताके numerical समझने में असानी हो और जब आप अप्लाए करो इसको different topics के अंदर तो भी कोई confusion नहीं होनी चाहिए इस lecture के लिए इतना ही है अगर लेक्चर मिलेंगे अल्ला आफिस